If the compound interest on a certain sum for two year at 4% per annum is rupees 400, 102, the simple interest at the same rate of interest for two years would be. यदि एक निश्चित धनराशि पर दो वर्षों में चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से 102 है तो समान दर से दो वर्षों का साधारण ब्याज क्या होगा? ध्यान से समझिएगा, मेरी मेथड समझिएगा। सर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है? सर फोर परसेंट। आप जानते हैं कि फोर परसेंट को हम four upon hundred that means one upon twenty five लिखते हैं। सर आपने परसेंट में बताया कि दुनिया का हर नंबर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, बिल्कुल सही। प्रॉफिट एंड लॉस में बच्चे दुनिया का हर कॉस्ट प्राइस अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, बिल्कुल सही। And when we talk about the discount, दुनिया का हर एमआरपी अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, बिल्कुल सही। लेकिन एसआई और सीआई, सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest के केस में दुनिया का हर प्रिंसिपल अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। और जब ये बात मैं बोलता हूं तो अगर कोई फ्रैक्शन लिख दूं तो दुनिया का हर डिनोमिनेटर हमेशा प्रिंसिपल को शो करेगा। सर वन बाई ट्वेंटी फाइव है, आपने ट्वेंटी फाइव को लिखा और उसकी पावर सर टू चढ़ा दिया। सर उसकी पावर टू ही क्यों रखा? क्योंकि दो साल की चर्चा हो रही है इसलिए टू रखा। बोला ओके सर। सर ट्वेंटी फाइव की पावर टू दैट मीन्स ये होता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब फर्स्ट ईयर कितना परसेंट? सर फोर परसेंट। अब फोर परसेंट वन बाई ट्वेंटी फाइव और सिक्स ट्वेंटी फाइव का वन बाई ट्वेंटी फाइव कितना होगा? सर ट्वेंटी फाइव। क्या इसके पहले कोई ब्याज है? नहीं, तो सर ब्याज पर ब्याज तो लग नहीं सकता। सर सेकेंड ईयर पर आया, पहले सिंपल इंटरेस्ट लगा जो कि समान होता है सर ट्वेंटी फाइव ही लगा, लेकिन इसके पहले सर एक ब्याज है जो प्रिंसिपल बन गया, तो सर ट्वेंटी फाइव पर फोर परसेंट लगा जो कितना बन गया सर? वन। कितना बन गया? वन। उन्होंने क्या दिया था कि चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो रुपए है, हमारे हिसाब से चक्रवृद्धि ब्याज कितना है? ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फिफ्टी और वन फिफ्टी वन, ये रेशो बन जाता है सर फिफ्टी वन है। बोला फिफ्टी वन नहीं है सर, वन हंड्रेड टू रुपीज है। फिफ्टी वन का कितने टाइम्स है सर? टू टाइम्स है। क्या पूछा है? बोल रहा है कि मुझे सिंपल इंटरेस्ट बताओ। सर सिंपल इंटरेस्ट चाहिए तो ये है दो साल का सिंपल इंटरेस्ट रेशियो के फॉर्म में कितना है सर? फिफ्टी नहीं, फिफ्टी है। बोला फिफ्टी नहीं सर, ये तो टू टाइम्स होना चाहिए क्योंकि ये टू टाइम्स है, इसलिए फिफ्टी नहीं होगा, टू टाइम्स होगा। कितना होगा सर? हंड्रेड होगा। और यही इसका क्या है आंसर है। है ऑप्शन में? हाँ सर ऑप्शन डी है, ऑप्शन डी इसका आंसर है। इसी पैटर्न पे मैं आपको पैटर्न समझाने की कोशिश करता हूं, ध्यान से समझिएगा। अगर फ्रैक्शन आ जाए तो क्या है, ध्यान दीजिएगा। मैं पैटर्न समझाने की कोशिश कर रहा हूं बच्चे, आप समझ जाएंगे, मुझे पता है। देखेंगे बच्चे, फॉर एग्जाम्पल जैसे फोर परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट थी, मैं बहुत सारी प्रैक्टिस करवाने की कोशिश कर रहा हूं जो फ्रैक्शन बनाता वन बाई ट्वेंटी फाइव। फिर मैंने फाइव परसेंट लिख लिया जो वन अपॉइंट ट्वेंटी बनाता है, फिर मैंने टेन परसेंट लिख लिया जो वन बाय टेन बनाता है, और फिर मैंने, अ, मान लो हमने लिख लिया ट्वेंटी परसेंट जो वन बाय फाइव बनाता है। मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूं कि रेशो की ट्री कैसे बनती है टू इयर्स की। कुछ मत करिए, इसके न्यूमरेटर को ऐसे रखिए वन, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव सिक्स 25, पूरा रेशो के फॉर्म में है। ये प्रिंसिपल है, ये 2 इयर्स का एसआई है, ये 2 इयर्स का सीआई है, ये 2 इयर्स के एसआई और सीआई का अंतर है, ये ओनली सेकेंड ईयर का सीआई है, ओनली फर्स्ट ईयर का सीआई है, और ये पूरा का पूरा अमाउंट है। लेकिन ये सब किस फॉर्म में है सर? रेशो के फॉर्म में है, और रेशो कभी नंबर नहीं होता, वो हमेशा अपने अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू छिपा के रखता है। जैसा ट्री हमने लास्ट बनाया, देखिए एज इट इज ही वैसा ही ट्री बन गया। अगर मैं 5% के पास जाऊं तो ये न्यूमरेटर को उठाया 1, 20, 20 और 400। इसका क्या मतलब है सर? ये प्रिंसिपल को डिनोट करता है, ये 2 इयर्स का एसआई है, ये 2 इयर्स का सीआई है, ये 2 इयर्स के एसआई सीआई का डिफरेंस है, ओनली सेकेंड ईयर का सीआई है, फर्स्ट ईयर का सीआई एंड कंप्लीट क्या है सर? अमाउंट है। ये सब किस फॉर्म में है सर? रेशो के फॉर्म में है, और रेशो कभी नंबर नहीं होता, वो हमेशा अपने अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू छिपा के रखता है, वो वैल्यू ही एचसीएफ कहलाती है मेरे बच्चे। आई होप आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। मैं बिल्कुल आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करता हुआ चल रहा हूं मेरे बच्चे। फॉर एग्जाम्पल और ट्राई कर लीजिए कि सर फ्रैक्शन हमारी 10% वन बाय टेन है, इसकी, इसकी ट्री कैसे बनेगी 2 साल की? सर ये 1, 10, 10 और 10 इंटू 10 100। ये 2 इयर्स का एसआई है, ये प्रिंसिपल है, ये पूरा का पूरा अमाउंट है, ये डिफरेंस है, ओनली सेकेंड ईयर का सीआई, ओनली फर्स्ट ईयर का सीआई। सर किस फॉर्म में है? सर रेशो के फॉर्म में है। बिल्कुल सेम पैरेलल यही चीज चल रही है। अगर मैं यहां आ जाऊं तो 1, 5, 5 और 25, ये एसआई है, ये हमारा प्रिंसिपल है, ये एसआई है, ये सीआई है, ये डिफरेंस है, ये सेकेंड ईयर का सीआई, फर्स्ट ईयर का सीआई और पूरा का पूरा अमाउंट है। लेकिन सब ये किस फॉर्म में है मेरे बच्चे? ये रेशो के फॉर्म में है। सर ये ट्री बन जाने से क्या हुआ? हमें एक पैटर्न पता चल गया मेरे बच्चे, और उसी पैटर्न के सहारे ही हमें आगे बढ़ना है। फॉर एग्जाम्पल इस क्वेश्चन को छोड़कर हम दूसरे क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन की अगर बात करें तो देखिए बच्चे, हमारे हिसाब से उसने क्या दिया था कि सर चक्रवृद्धि ब्याज 102 रुपए है। आप जोड़िए कि चक्रवृद्धि ब्याज 25, 25, 50 और एक इक्यावन था, सर 51 नहीं था, 51 नहीं था सर, कितना था? 102 था। सर कितने दूना था? सर 2 गुना था। उसने क्या पूछ लिया सर? उसने ये पूछ लिया, ऐसा ही पूछ लिया, इसलिए 25 और 25 50 नहीं होगा, 2 गुना होगा, कितना होगा? 100 होगा। अगर वो प्रिंसिपल पूछ लेता तो प्रिंसिपल 625 नहीं होगा, वो 2 गुना होगा। मतलब जो पूछ ले उसमें आप कितने का मल्टीप्लाई कर दीजिए सर, 2 गुने का कर दीजिए। मतलब जो भी चीजें हैं वो सब रेशो के फॉर्म में है, किसी एक की भी वैल्यू अगर वो न्यूमेरिकल फॉर्म में देता है मेरे बच्चे तो आप उसका टाइम्स ढूंढ लीजिए और उसका आंसर वेरी क्विकली निकाल पाएंगे। I am not talking about only 2 years, I am talking about the 3 years, I am talking about the 4 years. When we talk about third और 4 years will discuss, uh, some other in over the some other questions also. Now take man, now next question, this is the question number 2. Okay, read it. On what sum does the difference between the compound interest and the simple interest for 3 years at 10% in rupees 31? किस धनराशि पर 10% वार्षिक दर से 3 वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर 31 रुपए है? समझिएगा, तो पूछ रहा है प्रिंसिपल बताइए। देखिए सर हमारे पास क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है? बोला हाँ सर 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट है। आप जानते हैं 10% फ्रैक्शन क्या बनाता, 1/10। पहले पूरी प्रोसेस समझिए मेरे बच्चे।
सब वन बाय टेन बनाता है। मैंने कहा अच्छी बात है बच्चे। सर अगर इसका हमें ट्री बनाना है तो हम क्या करें, इसके सहारे पूरा ट्री बन सकता है? हाँ बन सकता है बच्चे। ये रेशो के फॉर्म में है तो इसके डिनोमिनेटर को प्रिंसिपल मानकर तीन की पावर चढ़ा दी, क्योंकि तीन साल की चर्चा हो रही है मेरे बच्चे। तो सर टेन की पावर थ्री कितना हो गया? सर वन थाउजेंड हो गया। ये प्रिंसिपल को डिनोट कर रहा है किस फॉर्म में? सर रेशो के फॉर्म में कर रहा है। बोला ठीक है सर, फर्स्ट ईयर इसका टेन परसेंट कितना हुआ? सर सौ रुपए। सर सेकेंड ईयर, जैसे ही बच्चे मैं सेकेंड ईयर पर आया, मुझे समझाना आपने, क्या इसका सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट लगा, कितना लगा? सर हंड्रेड रुपीज। क्या इसके पहले कोई ब्याज है? हाँ सर सौ रुपए है, इस पर दस परसेंट लगेगा तो कितना हो जाएगा? दस। जैसे ही मैं थर्ड ईयर पर आया मेरे बच्चे, जैसे ही मैं थर्ड ईयर पर आया, आप देखेंगे कि हाँ सर थर्ड ईयर पर पहले सिंपल इंटरेस्ट लगा, कितना लगा सर? हंड्रेड लगा। सर इसके बाद ये तीनों जो इंटरेस्ट दिख रहे हैं छोटे छोटे, इन पर दस दस परसेंट लगा, इसका टेन परसेंट टेन, इसका टेन परसेंट टेन, इसका टेन परसेंट वन। आप समझिए मेरे बच्चे कितनी साधारण और कितनी साधारण और क्लियर बातें हैं। ये कह रहा है कि सर इससे सब कुछ निकल आएगा। हाँ ये मेरा प्रिंसिपल है, ये मेरा प्रिंसिपल है, ये तीन साल का एसआई है, एसआई हर साल बराबर होता है, देखिए सौ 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 बराबर है। ये तीन साल का सीआई है सर, चक्रवृद्धि ब्याज है। ये तीन साल के एसआई और सीआई का अंतर है, हाँ है। ये ओनली थर्ड ईयर का सीआई है मेरे बच्चे, ये ओनली सेकंड ईयर का सीआई है और ये ओनली फर्स्ट ईयर का सीआई है। और सर ये पूरा का पूरा मेरा अमाउंट है, लेकिन किस फॉर्म में है मेरे बच्चे? ये सब रेशो के फॉर्म में है। उसने क्या दिया है इस पेपर में? उसने कहा कि इनका अंतर इकतीस रुपए है और मेरे हिसाब से डिफरेंस कितना है? आप देखिए बच्चे, प्रिंसिपल के हिसाब से डिफरेंस कितना है, दस, बीस, तीस और इकतीस रुपए। डिफरेंस भी इकतीस है, तो इसका मतलब कि प्रिंसिपल भी सर कितना होगा, ये इकतीस इकतीस का कितना गुना है सर? वन टाइम्स है, ये भी हजार नहीं होगा, वन टाइम्स होगा, कितना होगा? एक हजार होगा। क्या अमाउंट है? हाँ सर ऑप्शन डी है जो कि आपका आंसर है। सर इस, इसकी भी ट्री आसानी से बना सकते हैं, बहुत आसानी से बना सकते हैं बच्चे। इसको एक बार आप देखिए और वापस से इसकी ट्री आसान मेथड पे सीखिए। देखिए बच्चे, सर आपने बोला था टेन परसेंट फ्रैक्शन बनाता वन बाय टेन, कुछ मत कर बच्चे, इस वन को उठाकर ऐसे रख दे, टेन को उठा और इस तरीके से इस डायरेक्शन में तीन बार रख दो। टेन इंटू टेन कितना होता है सर? हंड्रेड होता है, हंड्रेड को तीन बार लिख दो और हंड्रेड इंटू टेन कितना होता है सर? वन थाउजेंड लिख दो। ये बन गया बच्चे, पूरा का पूरा ट्री बन गया। सर और किसी फ्रैक्शन का बना के बताएंगे, आप जो बोलेंगे उस फ्रैक्शन का बनेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने फ्रैक्शन ले ली बच्चे फाइव परसेंट, फाइव परसेंट क्या बनाता सर? वन बाय टू, इसके न्यूमरेटर में वन उठाया, ट्वेंटी को इस तरीके से इसी ऑर्डर में थ्री टाइम्स लिख दिया। ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी कितना होता है सर? फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड होता है, फोर हंड्रेड लिख दिया। फोर हंड्रेड इंटू ट्वेंटी लिख दिया वन थाउजेंड। ये सब किससे बना है सर? रेशो से। इसका मतलब ये भी क्या है सर? रेशो है। सर ये क्या है? सर ये प्रिंसिपल है। सर ये क्या है? ये तीन साल का एसआई है। सर ये क्या है? ये थ्री इयर्स का सीआई है। ये थ्री इयर्स का एसआई और सीआई का डिफरेंस है। ये ओनली थर्ड ईयर का सीआई है, ओनली सेकेंड ईयर का सीआई और ओनली फर्स्ट ईयर का सीआई और एक कंप्लीट अमाउंट है। लेकिन ये सब किस फॉर्म में है मेरे बच्चे? ये सर्वदा रेशो के फॉर्म में है। और आप जानते हैं कि कभी रेशो नंबर नहीं होता, वो सर्वदा अपने अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू छिपा कर रखता है।
तो आप देखिए क्या इसमें कुछ तो एक देगा जो न्यूमेरिकल वैल्यू, जैसे डिफरेंस दिया इकतीस रुपए, तो कभी प्रिंसिपल दे देगा, तो आप प्रिंसिपल से इक्वेट कर लीजिए। आई होप आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं मेरे बच्चे, बहुत आसान है, बस समझते चलिए, ठीक है। नाउ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। आप दो साल और तीन साल के ट्री की ट्री को आप जानने लगे हैं, पहचानने लगे हैं मेरे बच्चे। नाउ टेक नेक्स्ट क्वेश्चन। आज का ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है। A sum becomes rupees one three five two in two years at four percent per annum compound interest, the sum is. कोई धनराशि चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्षों में तेरह सौ बावन रुपए हो जाती है। समझो बच्चे, सर सर तो बोल रहा धनराशि क्या है, प्रिंसिपल पूछ रहा है मेरे बच्चे। आप जानते हैं, आप क्या जानते हैं कि सर फोर परसेंट फ्रैक्शन बनाता है वन बाई ट्वेंटी फाइव। आप जानते हैं कि डिनोमिनेटर में लिखा नंबर प्रिंसिपल को शो करता है, दो साल बोल रहा है इसलिए प्रिंसिपल कितना हो गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। सर ये फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर, और सर फर्स्ट ईयर पे कितना फोर परसेंट, मतलब ये कितना हुआ सर ट्वेंटी फाइव, ये ट्वेंटी फाइव और ये कितना हो गया सर वन। उसने क्या दिया, अमाउंट दिया है तेरह सौ बावन रुपए, और मेरे हिसाब से ये वाला पूरा पोर्शन ही अमाउंट कहलाता है। सिक्स ट्वेंटी फाइव में हम फिफ्टी वन जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा सर, सिक्स सेवेंटी सिक्स आएगा। मुझे बताइए मेरे बच्चे कि उसने प्रिंसिपल को अमाउंट को सिक्स सेवेंटी सिक्स दिया है या तेरह सौ बावन दिया है? सर वन थ्री फाइव टू दिया है, इसके कितने गुने के बराबर है सर, टू टाइम्स के बराबर है। कितने टाइम्स के सर, टू टाइम्स के। मुझे एक बात भी बताइए कि सर ये दुगना आपको एकदम जल्दी कैसे पता चला? सिक्स के टेबल में टू कब आता है सर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो मैंने एक अंदाजा लगा लिया कि सर छह दूनी बारह और छह सौ का दुगना बारह सौ होता है, तो कहीं आसपास ही होगा। इसका मतलब ये दो गुना है, तो मेरा प्रिंसिपल भी छह सौ पच्चीस नहीं होगा, दो गुना होगा, कितना होगा सर बारह सौ पचास होगा। और यही मेरा क्या है आंसर है, जो कि ऑप्शन डी है, जो कि ऑप्शन डी है। नाउ टेक नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि the difference between the compound interest and the simple interest on a certain sum of money at ten percent per annum for two years is rupees forty, the sum is. Now देखो बच्चे, आप जानते हैं कि सर टेन परसेंट फ्रैक्शन बनाता वन बाय टेन, और अब शॉर्टकट से ट्री बनाना शुरू कर दीजिए कि ये वन टेन और टेन और टेन इंटू टेन कितना होता है हंड्रेड। उसने बोला कि डिफरेंस कितना है सर, मेरे हिसाब से एक है, और क्वेश्चन बोलता एक नहीं सर चालीस रुपए है, तो वन का फोर्टी कितने टाइम्स है सर, फोर्टी टाइम्स है, इसलिए मेरा जो प्रिंसिपल है वो हंड्रेड नहीं होगा मेरे बच्चे, वो भी फोर्टी टाइम्स होगा, मतलब कितना होगा सर फोर थाउजेंड होगा। है ऑप्शन में? हाँ सर ऑप्शन ए है, और यही हमारा क्या है मेरे बच्चे आंसर है। आई होप आप इंजॉय कर रहे होंगे, आप चीजों को समझ पा रहे होंगे, और सारे ये क्वेश्चन जितने मैंने लिए हैं बच्चे वो किसी न किसी एग्जाम का पार्ट बन चुके हैं, और बिल्कुल जब ये बने हैं तो आप ये एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि आने वाले एग्जाम्स में कुछ ऐसा ही टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। नाउ टेक नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे, Take next one man. Okay, this is the question, समझेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि the compound interest on rupees 6000 at 10% per annum for one whole one by two years when the interest being compounded annually is, ब्याज जब वार्षिक रूप से नियोजित होती है तो 6000 रुपए की राशि पर 10% वार्षिक दर से डेढ़ वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? डेढ़। अब समझना, मुझे एक बात बताइए, हम 2 वर्ष जानते हैं, हम 3 वर्ष जानते हैं, हम 4 वर्ष का भी ट्री बना सकते हैं। सर इसने 1.5 वर्ष पूछा है, तो मुझे एक बात बताइए, one, one whole one by two years जो होता है वो 1 से ज्यादा होता है? बोला हाँ। 2 से कम होता है? बोला हाँ। तो एक काम करते हैं, जो ज्यादा क्या है सर 2, हम 2 साल का सीआई निकाल लेते हैं। देख मेरे बच्चे, सर 10% फ्रैक्शन बनाता वन बाय टेन, आपने बनाने का तरीका बताया, 1 को उठाया ऐसे, 10 को उठाया ऐसे, 10 इंटू टेन होता है 100। समझना बच्चे, उसने 1.5 साल बोला है, तो एक साल का कितना है हमारा 10, बोला ओके, और ओनली सेकेंड ईयर का कितना है 11, पर उसने ओनली सेकेंड ईयर पूरा नहीं है, वो सर आधा और है, तो एक तो ये हो गया और आधा तो इसका आधा कर दो, बोला ओके सर। पर मुझे बताइए मेरा प्रिंसिपल सर 100 है या 6000 है? बोला सर 6000 है, तो 100 का कितना गुना है? बोला सर 60 गुना है, तो इसका मतलब ये भी कितने टाइम्स होगा 60 टाइम्स, और ये भी कितने टाइम्स 60 टाइम्स, बस जोड़ दीजिए सर ये कितना हुआ 600 और ये कितना हुआ 330, 600, 990 है ऑप्शन में, अ, छह, नहीं, 930, 930, छह तीन, हाँ, 930 है, हाँ option sir C, option C, that is the answer. इतना आसान है सर। अगर 2.5 साल पूछ ले तो क्या करेंगे सर? 3 का निकालना, पहले और दूसरे को जोड़ दो और तीसरे का आधा कर दो। सर अगर 2 साल 3 महीने पूछ ले तो क्या करेंगे? 2 साल पूरे निकालो, तीसरे का भी निकालो, लेकिन एक साल में 12 महीने होते हैं, 12 मंथ होते हैं, 3 डिवाइडेड बाय 12 कर दो, आसान है सर। नहीं नहीं, 2 साल 73 दिन पूछे तो 2 इयर्स 73 डेज क्या करूंगा? 2 इयर्स कंप्लीट निकालो, 73 डिवाइडेड बाय 1 ईयर में 365 डेज होते हैं, ओनली थर्ड ईयर में, अ, 73 डिवाइडेड बाय 365 कर लो। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हैं। This is very easiest concept I think, ठीक है। Now take next question. There is no need to use formula. When you use the formula in the examination, it would be very tough task for you to solve the question in very quickly. नहीं हो पाएगा 30 सेकंड में मेरे बच्चे, ठीक है।